आज हम एक्सरसाइज 4.3 शुरू करेंगे, जो असल डेरिवेटिव है ना हमारे पास, जैसे अक्सर क्वेश्चन वगैरह भी आते हैं, पीछे से भी आ सकते हैं, तो इससे भी आते हैं। तो ये हम असल एक्सरसाइज अब स्टार्ट करते हैं। ये बड़ी मज़े की एक्सरसाइज है। इसमें पहले आप कुछ रूल बता दूं जो पूरे एक्सरसाइज में आगे इस्तेमाल होने हैं, ये आगे हमारे पास होंगे, ठीक है। पहला रूल है मेरे पास d y over d x, नहीं sorry, d over d x और सी, कोई भी कांस्टेंट, इसका जवाब ज़ीरो होता है, ठीक है। हम डेरिवेटिव को ऐसे भी डिनोट कर सकते हैं, हम डेरिवेटिव को इससे भी कर सकते हैं, ये डैश से भी कर सकते हैं, ठीक है, इससे भी कर सकते हैं, इस वाले से, और इससे भी हम इसको आराम से डिनोट कर सकते हैं, ठीक है। अब देखो, एक तो ये हो गया सिंपल, एक होता है मेरे पास पावर रूल, ठीक, डी ओवर डी एक्स, ठीक है, एक्स एन, इसका क्या होता है, पावर नीचे उतरेगी, जो भी पावर होगी वो नीचे आ जाएगी, पावर नीचे, पावर कम, ठीक है। पावर कम का मतलब कि एक माइनस होगा पावर में से, माइनस वन हमने कर देना है, पावर चाहे कुछ भी हो हमने उसमें माइनस वन कर देना है, ठीक है। पावर नीचे, पावर कम, कम मतलब माइनस वन किया मैंने, बगैर पावर का उसका डेरिवेटिव, ठीक है। पावर नीचे, पावर कम, बगैर पावर उसका होगा डेरिवेटिव, ठीक। अब ये दो रूल पे हमने चलना है, इसके बाद हम आगे रूल पे चलेंगे, प्रोडक्ट रूल पे भी जाएंगे, और हम जाएंगे इसके बाद प्रोडक्ट रूल के बाद हम जाएंगे क्वेश्चन रूल पे भी जाएंगे। अभी हम ये दो रूल्स के ऊपर ही बेस पे क्वेश्चन करते हैं कि इस दो रूल्स पे कितने क्वेश्चन हम सॉल्व कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन है मेरे पास y is equal to x four, ठीक है, माइनस थ्री एक्स स्क्वायर, ठीक है, ये आया। अब दोनों तो डेरिवेटिव लेने मैंने, तो हम क्या करेंगे, differentiate with respect to x, ठीक है, विद रिस्पेक्ट टू एक्स में डिफ्रेंशिएट किया तो हम क्या करेंगे, y dash is equal to, पहले हम लिख लेते हैं, पता लगे ना हम कर रहे हैं, एक्स फोर अकेला अकेला करके करना है, माइनस थ्री कॉन्स्टेंट हमने बाहर निकाल देना है, एक्स स्क्वायर ऐसे, ठीक है। ये हो गया d y over d x, ये हो गया मेरे पास पावर नीचे उतरी, ठीक है, पावर कम हुई, एक पावर से कम किया और बगैर पावर का डेरिवेटिव हमने लिया तो ये आ गया, ठीक है, माइनस थ्री आ गया, ब्रैकेट लगाई, पावर नीचे पावर कम, बगैर पावर का डेरिवेटिव आ गया, ठीक है। ये हो गया मेरे पास फोर एक्स क्यूब, एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है वन, वो मैंने नहीं लिखा, माइनस टू एक्स वन, ठीक है, एक्स का डेरिवेटिव होता है वन, वो मैंने नहीं लिख रहा। D y over d x मेरे पास क्या जवाब आया, four x cube minus six x, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू देखो मेरे पास ये है, ठीक है, पहले हम इसको सेट कर लेते हैं, y is equal to x seven over three, ठीक है, differentiate with respect to x किया मैंने तो होगा मेरे पास d y over d x, ठीक है, x seven over three की मेरे पास आ गया डेरिवेटिव, ठीक है। अब क्या करना है, पावर नीचे उतरेगी, सेवन ओवर थ्री नीचे उतरी, ठीक है, पावर नीचे, x seven over three minus one आ गया, पावर कम और बगैर पावर का डेरिवेटिव, ठीक है, seven over three x, LCM लिया थ्री, सेवन माइनस थ्री, ठीक है, ये वन हो गया, ख़त्म हो गया। सेवन ओवर थ्री एक्स मेरे पास सात में से तीन निकाले क्या बनते हैं मेरे पास, मेरे पास बनते हैं फोर ओवर थ्री, ठीक है, ये मेरे पास होगा इसका जवाब, d y over d x is equal to seven over three x four over three. Question number three है मेरे पास, इजी है, मज़े का भी है। इसमें देखो मेरे पास, हाँ, अब डिफ्रेंशिएट रिस्पेक्ट टू एक्स किया हमने, ठीक है, ये d y over d x आ गया, ठीक है, is equal to one over two, constant तो बाहर निकाल दिए, एक्स फोर का डेरिवेटिव लिया मैंने, ठीक है, माइनस थ्री कॉन्स्टेंट तो बाहर निकाल दिया, एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव लिया मैंने, टेन अकेला था इसका लेना ही पड़ना था मजबूरन, तो मैंने ले लिया डेरिवेटिव, ठीक है, वन ओवर टू आ गया, फोर एक्स, ठीक है, फोर माइनस वन आ गया और एक्स का डेरिवेटिव आ गया, ठीक है, माइनस थ्री एक्स आ गया और ये हो गया ज़ीरो, ठीक है, वन ओवर टू आ गया, फोर एक्स थ्री आ गया और माइनस थ्री एक्स आ गया, ये से कट हुआ तो मेरे पास आ गया इसका जवाब two x cube minus three x आ गया, ठीक है, d y over d x का मेरे पास ये जवाब आया। यहाँ पे थोड़ी सी गलती हुई है, यहाँ पे आना था मेरे पास टू एक्स आना था, पावर नीचे उतरी ना, ये आना था सिक्स एक्स और सिक्स एक्स। क्वेश्चन नंबर फोर है मेरे पास, सिंपल है, differentiate with respect to x. आपने देखो तरीके को देखना है, आपने क्वेश्चन को याद नहीं करना। बच्चे अक्सर गलती ये करते हैं, क्वेश्चन को <clears throat> याद करने बैठ जाते हैं, क्वेश्चन जब याद कर लेते हैं, हल्का सा क्वेश्चन वो चेंज करके देते हैं, आप लोग भूल जाते हो और सारा गलत करके आ जाते हो। तरीके को देखो, बस पावर रूल, पावर रूल लग रहा है, पावर रूल लगा दो, सिंपल, क्वेश्चन याद नहीं करते होते। ये हो गया मेरे पास d y over d x आ गया, ठीक है, एक्स का स्क्वायर का डेरिवेटिव आ गया, minus x one over two आता है, इसका डेरिवेटिव आ गया, ठीक है, ये हो गया टू एक्स हो गया मेरे पास, माइनस वन ओवर टू, ठीक है, x one over two minus one, ठीक, और एक्स का डेरिवेटिव बगैर पावर का, टू एक्स पावर नीचे, पावर कम, बगैर पावर का derivative, minus one over two x, देखो टू एलसीएम लिया, मेरे पास वन माइनस टू आ गया, तो मेरे पास आया यहाँ पे two x minus one over two x minus one over two आ गया, ठीक है, ये हो गया two x minus one over two x आ गया, ठीक। ये भी इसका जवाब बन सकता है, अगर आप आगे इसका एलसीएम वगैरह लें तो वो भी इसका जवाब बन सकता है। यहाँ पे वन ओवर टू भी लगाना है, ठीक है, ये इसका होगा जवाब।
क्वेश्चन नंबर जो फाइव है ना, उसमें हमने पहले ये देखो अब हमें मल्टीप्लाई हो रही है, प्रोडक्ट रूल भी लग सकता है लेकिन हमने वो नहीं लगाना, वो थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है। हमने सिंपल पहले इसको मल्टीप्लाई करके एक सीधी लाइन में ले जाते हैं, सिंप्लीफाई करते हैं, फिर हम डेरिवेटिव अलग अलग करके ले लेंगे। आप इसको मल्टीप्लाई करते हैं, एक्स स्क्वायर को पहले इन दोनों से मल्टीप्लाई करूँगा, एक्स स्क्वायर को एक्स क्यूब से मल्टीप्लाई किया, एक्स फाइव आ गया, ठीक है, प्लस सेवन एक्स स्क्वायर आ गया, प्लस फाइव एक्स क्यूब आ गया, प्लस सेवन फाइव थर्टी फाइव आ गया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, differentiate with respect to x किया तो d y over d x आ गया, ठीक है, एक्स फाइव का डेरिवेटिव आ गया, प्लस सेवन कांस्टेंट तो बाहर निकाला है, एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव आ गया, प्लस फाइव एक्स क्यूब का डेरिवेटिव आ गया, प्लस थर्टी फाइव का डेरिवेटिव आ गया, ठीक है। इसका जवाब क्या होगा, फोर एक्स होगा, फोर सॉरी क्या होना है, फाइव एक्स फोर होना है इसका जवाब, ठीक है। पावर नीचे उतरी, पावर कम हुई, बगैर पावर का डेरिवेटिव लेंगे तो वो बनेगा वन, वो नहीं लिखा मैंने, प्लस सेवन टू एक्स आया मेरे पास, plus five three x square आ गया, ठीक है, ये हो गया zero. Five x four plus fourteen x, ठीक है, प्लस फिफ्टीन एक्स स्क्वायर आ गया, ये इसका होगा जवाब। क्वेश्चन नंबर सिक्स है मेरे पास, सिंपल है, differentiate with respect to x किया मैंने, d y over d x आ गया, ठीक है, एक्स माइनस थ्री का डेरिवेटिव आ गया, plus two x minus three over two का डेरिवेटिव आ गया, प्लस थ्री का डेरिवेटिव आ गया, ठीक है। <clears throat> अब क्या करना है, पावर नीचे उतरी, माइनस थ्री नीचे उतरा, ठीक है, एक्स माइनस थ्री माइनस वन, ठीक है, ये कम हुई ना, बगैर पावर का डेरिवेटिव में नहीं लिया था क्योंकि उसका जवाब वन आएगा, plus two minus three over two x minus three over two minus one, ठीक है, plus zero, minus three x के बाद माइनस फोर आ गई, प्लस ये देखो इसे कट हो रहा है तो माइनस थ्री एक्स मेरे पास होगा two minus three minus two हो गया, ठीक है, ये होगा मेरे पास माइनस थ्री एक्स के बाद minus four plus minus three x minus five over two आ गई, ठीक है, थ्री कॉमन लिया तो minus three x minus four plus x के बाद माइनस फाइव ओवर टू, ये उसका होगा जवाब। क्वेश्चन नंबर सेवन है, पहले इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं जैसे हमने पहले किया था, ट्वेंटी टू के से टू को इन सबसे मल्टीप्लाई करना है, plus two x minus eight x cube, ठीक है, अब माइनस इस सबसे मल्टीप्लाई करना है, ten x minus x plus x minus x square हो गया, minus x minus four x cube हो गया, प्लस फोर एक्स क्यूब हो गया, ठीक है, फोर सॉरी फोर एक्स फोर होना है क्योंकि इसे ऐड हो गया ना। अब देखो मेरे पास माइनस, ठीक है, टेन थर्टी एक्स फोर, ठीक है, माइनस थ्री एक्स फाइव, और मेरे पास होगा ट्वेल्व एक्स चार पाँच छः सात, ठीक है, ये आ गया मेरे पास। अब क्या करना है, differentiate with respect to x, तो हो गया d y over d x, ठीक है, ट्वेंटी का डेरिवेटिव प्लस टू कॉन्स्टेंट बाहर निकला, टू का डेरिवेटिव माइनस एट बाहर निकला, एक्स क्यूब का डेरिवेटिव माइनस टेन बाहर निकला, एक्स का डेरिवेटिव माइनस एक्स स्क्वेयर का derivative plus four x four का derivative minus thirty x four का derivative minus three x five का derivative plus twelve x seven का डेरिवेटिव, ठीक है, ज़ीरो हुआ प्लस टू हुआ minus eight three x square हुआ माइनस टेन हुआ माइनस टू एक्स हुआ प्लस फोर और फोर नीचे उतरा, ठीक है, एक्स क्यूब हुआ और मेरे पास minus thirty four x cube हुआ, देखो पावर नीचे पावर कम हुई, minus three five x four हुआ और plus twelve seven x six हुआ, ठीक है। इनको सेट करके लिखते हैं, इसका जवाब आएगा मेरे पास eighty six x eighty four x six होगा मेरे पास जवाब इसका, ठीक है, और मेरे पास माइनस फिफ्टीन एक्स फोर होगा, minus one zero four x three होगा और minus twenty four x square होगा, माइनस टू एक्स और माइनस एट, इसका जवाब होगा हमारे पास। क्वेश्चन नंबर एट है हमारे पास, इसमें देखो कि y is equal to three over five x cube आ रहा है। एक तो तरीका है कि हम थ्री ओवर फाइव को बाहर निकाल लेते हैं, एक्स क्यूब को हल कर लेते हैं, ये भी एक तरीका है। एक तरीका है हम इस पर क्वेश्चन रूल लगा लें, वो भी एक तरीका है। हम पहले क्वेश्चन क्वेश्चन रूल आपको अगली क्वेश्चन में समझ आ जाएगा, तो मैं इसको इस तरीके से करवाता हूँ आपको। थ्री ओवर फाइव मैंने बाहर निकाल दिया, वन ओवर एक्स क्यूब, ठीक है, आ गया मेरे पास, ठीक है। Differentiate with respect to x किया मैंने तो मेरे पास d y over d x आ गया, ठीक है, थ्री ओवर फाइव आ गया, ठीक। ये एक्स क्यूब को ऊपर ले जाऊँ तो ये एक्स माइनस थ्री नहीं बन जाएगा, है एक्स माइनस थ्री बन गया ना मेरे पास। अब मैं क्या करूँगा, इसको डेरिवेटिव लेते हैं, is equal to three over five आ गया, ठीक है, पावर नीचे उतरी, पावर एक कम की, ठीक है, बगैर पावर का डेरिवेटिव, बगैर पावर का डेरिवेटिव ना भी लो ना उसको पता लग जाता है, क्योंकि उसका जवाब वन ही आना होता है, लेकिन सिर्फ एक्स के साथ होता है। अगर वाई होगा फिर हम बगैर पावर का डेरिवेटिव भी लेंगे, वो हम आगे करेंगे। थ्री एक्स माइनस फोर आ गया मेरे पास, ठीक है, ये आ गई वैल्यू। अब मैं क्या करूँगा कि इसको नीचे ले जाते हैं, three over five minus three over x four, ठीक है, इसको मल्टीप्लाई किया तो नाइन ओवर फाइव माइनस में और नीचे एक्स फोर, क्वेश्चन नंबर नाइन है मेरे पास, इसमें देखो क्वेश्चन रूल लगना है। आप देखो वेरिएबल आपस में बिल्कुल एकदम स्ट्रक्ट है, फंसे हुए हैं आपस में, हम किसी को अलग नहीं कर सकते। वहाँ पे कांस्टेंट था, मैंने अलग कर ली, वेरिएबल एक तरफ किया, मैंने उसका डेरिवेटिव ले लिया, बात खत्म होगी। यहाँ इस तरह नहीं होगा। या हम क्या करेंगे कि हम इसको अब डेरिवेटिव लेते हैं, d y over d x, ठीक है। अब क्वेश्चन रूल आपको बताने लगूँ कैसे लिखना है, क्वेश्चन रूल लगना है इसके ऊपर। कैसे क्वेश्चन रूल लगेगा कि पहले हम क्या करेंगे, नीचे वाला वैसी एक्स स्क्वायर प्लस टू वैसे ही नीचे वाला वैसी ऊपर वाले का डेरिवेटिव, ठीक है, नीचे वाला वैसी ऊपर वाला डेरिवेटिव माइनस, ये माइनस फार्मूले का है, ठीक है, माइनस माइनस आएगा। अब ऊपर वाला वैसी नीचे वाले का derivative over x square plus two का स्क्वायर आ गया, ठीक है। नीचे वाला वैसी ऊपर वाला डेरिवेटिव माइनस ऊपर वाला वैसी नीचे वाले का डेरिवेटिव। अब देखो एक्स स्क्वायर प्लस टू आ गया, इसके डेरिवेटिव लिए तो टेन क्या हुआ जीरो और एक्स क्या हुआ माइनस वन, ठीक है, माइनस टेन माइनस एक्स वैसे ही रहा मेरे पास, टू क्या हुआ जीरो और इसका क्या जवाब है टू एक्स, ठीक है, ओवर एक्स स्क्वायर प्लस टू का होल स्क्वायर आ गया, ठीक है। अब मेरे पास इसको मल्टीप्लाई किया मैंने अंदर तो x square minus minus two हो गया ये मेरे पास, ठीक है, ये माइनस है इसको बाहर रखा, ये अंदर मल्टीप्लाई किया तो twenty x minus two x square over x square plus two का स्क्वायर। अब माइनस ओपन करते हैं, minus x square minus two minus twenty x plus two x square over x square plus two का स्क्वायर आ गया मेरे पास, ठीक है। इसमें देखो जो माइनस होता है माइनस का लो, नहीं होता तो छोड़ दो आप। हमारे पास इसमें जवाब आएगा x square minus twenty x minus two over x square plus two whole square d y over d x. ये होगा इसका जवाब। क्वेश्चन नंबर टेन है मेरे पास, इसका हमने डेरिवेटिव लेना है। किस तरह लेंगे कि d y over question rule लगेगा डी एक्स नीचे वाला वैसी ऊपर वाला डेरिवेटिव, ठीक है। फिर ये इसी तरीके से करना है आपने, अगर आपने ऊपर वाले का डेरिवेटिव ना लिया नीचे वाले का ले लिया आपका क्वेश्चन गलत हो जाएगा, ठीक है। आपने नीचे वाला वैसी ऊपर वाले का डेरिवेटिव माइनस ऊपर वाला वैसी और नीचे वाले का डेरिवेटिव, ठीक है, over x square minus three का स्क्वायर आ गया, ठीक है।
अब देखो आगे मेरे पास क्या वैल्यू होगी, एक्स स्क्वायर माइनस थ्री आ गया, टू एक्स आ गया, ठीक है, एक्स स्क्वायर प्लस वन आ गया और टू एक्स आ गया, over x square minus three का स्क्वायर आ गया, ठीक है। इसको अंदर मल्टीप्लाई करते हैं, टू एक्स क्यूब आ गया, माइनस सिक्स एक्स आ गया, ठीक है, माइनस टू एक्स क्यूब आ गया, प्लस टू एक्स आ गया, over x square minus three का स्क्वायर आ गया, ठीक है। इसको ओपन करते हैं, two x cube minus six x minus two x cube minus two x over x square minus three का स्क्वायर आ गया, ठीक है। अब देखो मेरे पास ये पूरा पूरा कट रहा है मेरे पास, दोनों को ऐड किया तो माइनस एट एक्स आ गया over x square minus three का स्क्वायर आ गया, ठीक है। ये मेरे पास होगा इसका जवाब, ठीक है, ये मेरे पास इसका जवाब होगा। अब देखो इसमें तीन वैल्यू आ रही है, क्वेश्चन और इस तरह लगेगा नहीं, काफ़ी डिस्टर्ब डिस्टर्बेंस होगी हमारे पास। हम क्या करेंगे, पहले इसको ऊपर वाले को सॉल्व कर लेते हैं, मल्टीप्लाई करके ना आसान फॉर्म में ले आते हैं। वाई इज इक्वल टू, ठीक है, एक्स क्यूब, इसको इससे मल्टीप्लाई किया एक्स क्यूब आ गया, इसको इसको किया तो माइनस टू एक्स स्क्वायर आ गया, ठीक है, इसको इससे किया तो प्लस एक्स आ गया, इससे इससे किया तो माइनस टू आ गया, ओवर एक्स आ गया, ठीक है। अब इसको हम, अब देखो पूरी वैल्यू बन गई मेरे पास। अब मैं क्या करूँगा, इसको क्वेश्चन लगा लेते हैं, d y over d x, ठीक है, नीचे वाला वैसी, ठीक है, ऊपर का derivative x cube minus two x square plus x minus two का डेरिवेटिव हो गया, ठीक है, माइनस ऊपर वाला वैसी एक्स क्यूब, ठीक है, minus two x square plus x minus two और नीचे वाले का डेरिवेटिव, ठीक है, ओवर एक्स का स्क्वायर आ गया, ठीक है। मैं इधर ही करने लगा हूँ ताकि हमें पता लग सके फिर अगले पेज पे। अब देखो ये एक्स वैसी बाहर रहा, इसका डेरिवेटिव, अब सबको मैं अलग अलग डेरिवेटिव ले रहा हूँ, ठीक है। अब एक स्टेप हम आगे आते हैं, बारी बारी हम सब पे अलग अलग लगाएं, इस तरह नहीं, अब सबको एक साथ ही हम करेंगे। अब आपको बताता हूँ कैसे। ये डायरेक्ट डेरिवेटिव लिया मैंने, इसका क्या आएगा मेरे पास, थ्री एक्स स्क्वायर आ गया, ठीक है। इसका लिए डेरिवेटिव माइनस टू नीचे उतरा तो टू पहले वहाँ पड़ा था, एक एक टू नीचे उतरा तो टू वहाँ पहले ही पड़ा था, तो क्या बना, दोनों मल्टीप्लाई करके फोर एक्स बन गया, ठीक है। पावर नीचे, पावर कम की तो वन आ गई, वो नहीं लिखनी, प्लस एक्स का हो गया प्लस वन, ठीक है, minus x cube minus two x square plus x minus two over x का स्क्वायर आ गया, ठीक है। अब हम इस एक्स को अंदर पहले मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, इसको हम अंदर मल्टीप्लाई करेंगे, फिर हम माइनस खोल के इसको आगे करते हैं। वो वैल्यू मैंने दोबारा इधर लिखी। अब हम इसको क्या करेंगे, अंदर मल्टीप्लाई करते हैं, थ्री एक्स क्यूब हो गया, ठीक है, माइनस फोर एक्स स्क्वेयर हो गया, प्लस एक्स हो गया, ठीक है। माइनस ओपन किया तो एक्स क्यूब आ गया, प्लस टू एक्स स्क्वेयर आ गया, माइनस एक्स आ गया, प्लस टू हो गया, ठीक है, ओवर एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब देखो ये दोनों माइनस हुए तो क्या बना, टू एक्स क्यूब, ठीक है, minus four x square plus two x square क्या वो माइनस टू एक्स स्क्वेयर हो गया, ठीक है, ये आपस में क्या टू है, प्लस टू आ गया, ओवर एक्स स्क्वेयर आ गया। जो आप यहाँ पे भी बन सकता है अगर हम इसका आगे एलसीएम तोड़ दें, देखो two x cube over x square minus two x square over x square plus two over x square, ठीक है। ये कटिंग की तो मेरे पास बना टू एक्स, ठीक है, कट हो गया ना एक बच के ऊपर, माइनस टू, ठीक है, plus two over x square, ठीक है, d y over d x इसका होगा जवाब। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, सेम क्वेश्चन लगेगा और ये वाला, चलो ये मैं करवा देता हूँ, अगला आपको देता हूँ। ये वाला आप लोग खुद करें, क्वेश्चन नंबर थर्टीन में आपको करवाता हूँ, वो डिफिकल्ट है। ये वाला आप खुद करें, आपको ना समझे तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, क्वेश्चन रूल लगेगा मेरे पास d y over d x, ठीक है, इज इक्वल टू नीचे वाला वैसी x square minus two x plus one वैसी थ्री एक्स फाइव का डेरिवेटिव, ठीक है, माइनस आप ऊपर वाला वैसी three x five x square minus two x plus one का derivative over x square minus two x plus one का होल स्क्वेयर, ठीक है। नीचे वाला वैसी ऊपर डेरिवेटिव, ऊपर वाला वैसी नीचे वाले का derivative is equal to x square minus two x plus one, ठीक है। अब देखो पावर नीचे उतरी, चलो मैं आपको ना उसे बता देता हूँ, थ्री फाइव एक्स फोर आ गया, ठीक है, पावर नीचे उतरी, पावर कम हुई, माइनस थ्री एक्स फाइव हुआ मेरे पास, और मेरे पास यहाँ पे आएगा टू एक्स माइनस टू, ठीक है, वन जीरो हो गया, टू कॉन्स्टेंट तो बाहर निकाला तो इसका डेरिवेटिव क्या होता है वन मेरे पास, over x square minus two x plus one का स्क्वेयर आ गया, ठीक है, is equal to x square minus two x plus one और मेरे पास फिफ्टीन एक्स फोर हो गया, माइनस थ्री एक्स फाइव हो गया और टू एक्स माइनस टू हो गया, over x square minus two x plus one whole का स्क्वेयर आ गया, ठीक है। अब हम फिफ्टीन को अंदर मल्टीप्लाई करते हैं और देखते हैं क्या बनता है। इज इक्वल टू मेरे पास बना एक्स स्क्वेयर, फिफ्टीन को अंदर मल्टीप्लाई किया तो मेरे पास बना फिफ्टीन एक्स फोर था ना, तो इधर हो गया six minus thirty two thirty sorry पंद्रह दो तीस होते हैं, थर्टी एक्स फाइव बना मेरे पास और प्लस फिफ्टीन एक्स फोर बना है, ठीक है। उसको किया तो मेरे पास बना three minus six x six बना और मेरे पास माइनस प्लस सिक्स एक्स फाइव बना है, ठीक है। ये बना मेरे पास over x square minus two x plus one का स्क्वायर आ गया इज इक्वल टू, अब देखो फिफ्टीन एक्स सिक्स है माइनस सिक्स एक्स सिक्स है, पंद्रह में से मैंने छः निकाले तो मेरे पास क्या बचता है, नौ एक्स सिक्स बना, ठीक है, minus thirty x five plus six x five, ठीक है, ये बना मेरे पास minus twenty four x five, ठीक है, plus fifteen x four over x square minus two x plus one का स्क्वायर। अब यहाँ पे हम कॉमन ले लेते हैं, कॉमन क्या होगा, थ्री एक्स फोर कॉमन लिया मैंने तो मेरे को बना थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री एक्स स्क्वायर बना पीछे, ठीक है, चार इसने दे दिया ना, दो बचे ना, माइनस थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर होता है, ठीक है, थ्री एट एक्स वन बचा क्योंकि इसने चार दे दिया ना, एक बच गया, प्लस थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन होता है, फाइव केला बचा, over x square minus two x plus one whole का स्क्वायर ही होगा इसका जवाब। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है मेरे पास, सेम है, हम d y over d x one minus x square, नीचे वाला वैसी ऊपर वाले का डेरिवेटिव माइनस ऊपर वाला वैसी नीचे वाले का derivative over one minus x square का स्क्वायर, ठीक है, वन माइनस एक्स स्क्वायर आ गया, ये वन हो गया, नहीं लिखता चलो लिख देते हैं, माइनस एक्स वन क्या हुआ ज़ीरो, ठीक है, गौर से देखना है अपने, वन क्या हुआ ज़ीरो माइनस टू एक्स हुआ, ठीक है, over one minus x square का स्क्वायर, जो हो गया वन माइनस एक्स स्क्वायर हो गया, ठीक है, माइनस इससे एक्स मल्टीप्लाई हुआ तो हो गया minus minus plus two x square आ गया, और वन माइनस एक्स स्क्वायर का स्क्वायर आ गया, ठीक है। इसको अब हम आगे करते हैं तो मेरे पास d y over d x हुआ one minus x square, one plus x square और वन माइनस एक्स स्क्वायर और होल स्क्वायर। ये हो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का <clears throat> जवाब। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है ना वो, ये देखो वो कह रहा है कि एफ डैश एक्स, ठीक है, डेरिवेटिव कह रहा है, एक दूसरे वाला कह रहा है कि एफ डैश वन, डेरिवेटिव निकालने के बाद आपने उसमें वन पुट करना है, दो क्वेश्चन हो गए, determine the value of x for which f dash x equal zero, ठीक है, फिर हमने एफ डैश एक्स जीरो के इक्वल पुट करना है, एक्स की वैल्यू निकाल लेनी है, ठीक। बहुत मजे क्वेश्चन है, मैं आपको करवाता हूँ। अब मेरे पास वैल्यू है इसकी पंद्रहवें क्वेश्चन की, f x is equal to ten x square minus five, ठीक है, वैल्यू आ गई। हाँ, फर्स्ट वाला वो कह रहा है कि हम इसका डेरिवेटिव निकाल रहे हैं, तो f dash x is equal to ten ऐसी, ठीक है, एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव आ गया और माइनस फाइव का डेरिवेटिव आ गया, ठीक। एफ डैश एक्स मेरे पास क्या आया, टेन टू एक्स, ठीक है। इसका जवाब क्या है मेरे पास, ट्वेंटी एक्स आ गया। अब वो कह रहे हैं कि एफ डैश वन पुट करना है, एफ डैश वन पुट करना है हमने। तो मैंने जब इसके अंदर एफ वन पुट किया तो एक्स की जगह वन आएगा ना, twenty one is equal to मेरे पास क्या है, ट्वेंटी इसका जवाब। थर्ड वाला कह रहा है वो कि आपने f dash x is equal to zero put करना है, ठीक है, ये वाला ज़ीरो पुट करना है। जब मैंने ज़ीरो पुट किया तो मेरे पास आया twenty x is equal to zero, जो आप कहे x is equal to zero. अब देखो मेरे पास क्वेश्चन नंबर ये है, वन किया मैंने, f dash x eight x square का डैश माइनस सिक्सटीन एक्स का डैश मतलब डेरिवेटिव, ठीक है, is equal to eight two x minus sixteen, ठीक, सिक्सटीन एक्स माइनस सिक्सटीन इसका होगा जवाब। पार्ट टू में कह रहा है कि हम इसके वन पुट करना है, एफ डैश वन पुट किया तो मेरे पास आया सिक्सटीन वन माइनस सिक्सटीन, क्या जवाब है, दोनों कट गए तो मेरे पास जवाब आया एफ डैश वन का ज़ीरो, ठीक है, ज़ीरो जवाब आया मेरा इसका। आगे हमने क्या करना है, और मैंने अब करना है पार्ट नंबर थ्री, जिसमें वो कह रहे हैं एफ डैश एक्स आपने ज़ीरो के इक्वल पुट करना है। तो मैं अब इसको ज़ीरो के इक्वल पुट करने लगा हूँ ये वाले को, तो मेरे पास ये आया sixteen x minus sixteen equal zero, ठीक है, कॉमन लिया sixteen x minus one is equal zero, sixteen से डिवाइड किया तो मेरे पास क्या बना zero, x minus one is equal zero, x is equal to one आया मेरे पास इसका जवाब। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है ना, सेम है, हमने फर्स्ट वाला करना है, एफ डैश एक्स निकालना है। देखो वन ओवर थ्री बाहर निकाला, वन ओवर थ्री बाहर निकाला, एक्स क्यूब का डेरिवेटिव लिया, माइनस सिक्स एक्स बाहर कौन सिक्स बाहर निकाला, कॉन्स्टेंट था एक्स का डेरिवेटिव लिया, प्लस एट का डेरिवेटिव लिया, ठीक है, वन ओवर थ्री आया और मेरे पास थ्री एक्स स्क्वेयर आ गया, ठीक है, माइनस सिक्स आ गया, ये ज़ीरो हो गया, ये से कट हुआ, एफ डैश एक्स मेरे पास आया एक्स का स्क्वेयर माइनस सिक्स, ठीक है, ये वैल्यू आ गई मेरे पास। अब मैंने पार्ट टू क्या कह रहा था कि एफ डैश वन पुट करना है इसके अंदर मैंने, तो मैंने वन पुट किया, स्क्वेयर सिक्स आया, जवाब है मेरे पास माइनस फाइव, ठीक है। एफ तीसरे वाला वो कह रहा है कि एफ डैश एक्स आपने इक्वल ज़ीरो पुट करना है। अब मैं ये ज़ीरो के इक्वल पुट करने लगा हूँ तो मेरे पास आएगा x square minus six equal to zero, ठीक है। अब इसको आगे करते हैं हम, x square is equal to six आ गया मेरे पास, ठीक है, x is equal to under root plus minus six आ गया है। क्वेश्चन नंबर एटीन है मेरे पास, सेम वही f dash x is equal to मेरे पास क्या आया, माइनस वन ओवर एक्स का डेरिवेटिव, ठीक है। डेरिवेटिव लिया मैंने, तो अब देखो इसको इस तरह भी कर सकते हैं, आपको बताता हूँ कि हम एक्स को ऊपर ले गया माइनस डेरिवेटिव, ठीक है। एफ डैश एक्स मेरे पास क्या आया, पावर नीचे उतरी, ये माइनस बाहर निकाला, माइनस वन पावर नीचे उतरी, पावर कम हुई तो माइनस टू आ गया, माइनस वन माइनस वन क्या होता है, प्लस माइनस टू होता है ना, तो और बगैर को डेरिवेटिव मैं नहीं लिख रहा। इसका जवाब आएगा मेरे पास, ये दोनों माइनस माइनस क्या हुआ, प्लस एक्स स्क्वेयर आ गया, ठीक है। इसको, इसको नीचे ले जाते हैं, f dash x is equal to one over x square आ गया, ठीक है। अब मैंने f dash one is equal to मेरे पास वन पुट किया, वन ओवर वन मेरे पास जवाब आया वन, ठीक है। एफ डैश मेरे पास एक्स मैंने जीरो के इक्वल पुट करना है, ठीक है, तो मेरे पास one over x square is equal to zero आ गया। यहाँ पे मेरे पास कोई भी सोल्यूशन नहीं बन रहा क्योंकि अब जीरो एक्स इससे मल्टीप्लाई होगा तो जीरो बन जाएगा, तो मेरे पास इसका जवाब आएगा no, S O L U T I O N, no solution. Question number nineteen है, सेम हम पहले इसका वन वाला करते हैं, एफ डैश एक्स किया मैंने, ठीक है। क्वेश्चन रूल लगाते हैं, नीचे वाला वैसी, ऊपर वाले का डेरिवेटिव, ठीक है, माइनस ऊपर वाला वैसी, नीचे वाले का derivative over four minus x का होल स्क्वायर आ गया, ठीक है। फोर माइनस एक्स आ गया, और मैंने जब देखो सिक्सटीन फोर ज़ार क्या होता है, सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर, चलो मैं बता देता हूँ, सिक्सटीन बाहर निकाला तो देखो फोर एक्स क्यूब आ गया मेरे पास, माइनस सिक्सटीन एक्स फोर आ गया मेरे पास, डेरिवेटिव लिया तो फोर जीरो हो गया, कांस्टेंट था, माइनस वन आ गया, ठीक है, ओवर फोर माइनस एक्स का होल स्क्वायर आ गया, फोर माइनस एक्स आ गया, सिक्सटीन फोर हज़ार क्या होता है, सिक्सटी फोर एक्स क्यूब आ गया, माइनस माइनस क्या हुआ, प्लस सिक्सटीन एक्स फोर आ गया, ओवर फोर माइनस एक्स का स्क्वायर आ गया, ठीक है। एफ डैश एक्स है मेरे पास बना। अब दोबारा से मल्टीप्लाई किया मैंने, सिक्सटी फोर को जब मैंने फोर से मल्टीप्लाई किया जवाब है टू फिफ्टी सिक्स, ठीक है, x cube minus sixty four x four plus sixteen x four और फोर माइनस एक्स का स्क्वायर आ गया, ठीक है। इसको मैंने माइनस किया, two fifty six x cube आ गया, ठीक है, माइनस देखो सिक्सटी फोर माइनस सिक्सटीन मेरे पास आया जवाब minus forty eight x four over four minus x का स्क्वायर आ गया, ठीक है।
अब हमने जवाब है मेरे पास एफ डैश एक्स का, ठीक है। अब हमने क्या करना है, वन पुट करना है, एफ डैश वन पुट किया मैंने, तो जहाँ जहाँ एक्स वन पुट लगा दो, two fifty six one cube minus forty eight one four over four minus one का स्क्वेयर, ठीक है। Two fifty six minus forty eight over three का स्क्वेयर आ गया, ठीक है। Two fifty six minus forty eight आया मेरे पास टू ज़ीरो एट ओवर नाइन, ठीक है। ये आ गया मेरे पास एफ डैश वन का जवाब। अब वो कह रहा है कि आपने एफ डैश एक्स को ज़ीरो के इक्वल पुट करना है। जब मैंने ज़ीरो के इक्वल ये वाला पुट किया तो मेरे पास पीछे क्या बचा, ये वाली term two fifty six x cube minus forty eight x four over four minus x whole का स्क्वायर आ गया इज इक्वल टू ज़ीरो, ठीक है। ये हो गया ज़ीरो मेरे पास। अब मैंने क्या करना है कि ये तो जाके मल्टीप्लाई हो गई तो हो गया पूरी ज़ीरो टर्म, ठीक है। ऊपर बचा मेरे पास two fifty six x cube minus forty eight x four, ये मेरे पास बचा, ठीक है, इज इक्वल ज़ीरो हो गया मेरे पास। अब मैंने क्या करना है कि देखो एक्स क्यूब इसमें से कॉमन आता है, देखो इसमें से सिक्सटीन एक्स क्यूब कॉमन आता है, सिक्सटीन एक्स क्यूब कॉमन लिया तो सिक्सटीन माइनस मेरे पास बचा थ्री एक्स बचा, ज़ीरो हो गया ये भी, ठीक है। अब मैंने सिक्सटीन से डिवाइड हो, ये भी ख़त्म हो गया, x cube sixteen minus three x बचा इक्वल ज़ीरो हो गया, ठीक है। X cube is equal zero, sixteen minus three x is equal zero, ठीक है। ये हो गया एक्स इज इक्वल ज़ीरो, ठीक है, तो ज़ीरो हो गया। और ये मेरे पास आया sixteen is equal to three x आया, तो मेरे पास हो गया ये x is equal to sixteen over three, ये मेरे पास दो हो गए इसके जवाब, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है ना, आसान है, बहुत छोटा सा है, आप खुद कर लेना, ना समझे आप कमेंट करके पूछ सकती हैं। यहाँ पे एक्सरसाइज 4.3 हमारी ख़त्म होती है, अगली एक्सरसाइज हम करेंगे 4.4, थोड़ी सी वो डिफिकल्ट होगी, थोड़े से लंबे क्वेश्चन होंगे, डेरिवेटिव डिफिकल्ट नहीं होती, क्वेश्चन थोड़े से लंबे होते हैं, चेन रूल के ऊपर बेस करती है, वो भी हम इंशाल्लाह एक ही वीडियो में कवर करने की कोशिश करेंगे। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।